नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rewantraj mathematics में। दोस्तों, ठीक सुबह के सात बज चुके हैं और आप सभी को पता है कि सात बजे जैसा कि संडे को आज आपका Reasoning का एक मॉडल टेस्ट पेपर का टेस्ट लेने वाला हूं दोस्तों। Reasoning का आपका एक मॉडल टेस्ट पेपर का टेस्ट है जिसमें हम पचास क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। तो एक बार सभी लोग जुड़ जाइए। सभी को good morning, good morning to all दोस्तों। bstc 2020 की आपकी तैयारी को शानदार करने के लिए Reasoning यानी मानसिक योग्यता, मेंटल एबिलिटी के 50 क्वेश्चनों वाला मॉडल टेस्ट पेपर लेकर आ गए हूँ दोस्तों। आज के इस टेस्ट में आपका आकलन बहुत अच्छा हो जाएगा, हर एक टॉपिक को छूते हुए दोस्तों ये अपना टेस्ट है। तो एक बार सभी लोग बता दीजिए आवाज़ और वीडियो क्लियर है क्या, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ दोस्तों। कुल 50 क्वेश्चन देखेंगे, पेन कॉपी लेके बैठिएगा दोस्तों। Reasoning का टेस्ट है, जीके का टेस्ट नहीं है, Reasoning का टेस्ट है, इसीलिए आपको पेन कॉपी लेके बैठना है मेरे प्यारे साथियों। पेन कॉपी आप साथ में लेके बैठ जाएं। फिर इस बेहतरीन टेस्ट की शुरुआत करते हैं मेरे प्यारे साथियों। आपकी तैयारी को अच्छी करने के लिए दोस्तों आपके लिए मॉडल टेस्ट पेपर लाया हूं दोस्तों। जल्दी से बता दीजिए आवाज़ वीडियो क्लियर है। चलिए दोस्तों फिर शुरुआत करते हैं इस मॉडल टेस्ट पेपर के आज के। आज का आपका पहला क्वेश्चन है मेरे प्यारे साथियों, पहला क्वेश्चन है रोहन एवं कार्तिक की आयु क्रम से छः और दस वर्ष है, कितने वर्ष बाद दोनों की आयु का योग चौंतीस वर्ष होगा? दोस्तों ये आप ध्यान रखें, गणित नहीं है, ये Reasoning है। Reasoning में इस प्रकार के आयु से संबंधित और प्रतिशत से संबंधित आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। ये पेपर भी bstc का ये कब का है मैं बाद में बताऊंगा, पहले आप इसको हल करें। रोहन एवं कार्तिक की आयु क्रम से वर्तमान आयु छः और दस वर्ष है, कितने वर्ष बाद दोनों की आयु का योग चौंतीस वर्ष होगा? चलिए ऑप्शन आपके हैं नौ, बारह, चौदह या सोलह। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर करें दोस्तों जल्दी से। बहुत बढ़िया, नब्बे का राइट आंसर दोस्तों ए ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। कैसे रहेगा देखो, देखो दोनों की वर्तमान आयु का योग, वर्तमान आयु का योग करें तो नौ, दस और छः, दस और छः कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब देखो कितने वर्ष बाद, मान लीजिए एक्स वर्ष बाद, तो एक्स वर्ष बाद रोहन के एक्स प्लस छः और इसकी हो जाएगी एक्स प्लस दस बराबर कितना लें, चौंतीस ले लें। एक्स और एक्स और दो एक्स हो गए, दस और छः सोलह उधर जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, तो दो एक्स बराबर चौंतीस में से सोलह गए तो अट्ठारह बचा।
एक्स बराबर अट्ठारह बटा दो और अट्ठारह बटा दो का मतलब क्या होता है? नौ होता है। ठीक है, तो नौ वर्ष बाद दोनों के आयु का योग है कितना हो जाएगा? चौंतीस हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों, जिन्होंने भी बताया है बिल्कुल सही है। शेयर कर दीजिए, सभी दोस्तों को जोड़ लीजिए दोस्तों। Reasoning के पचास क्वेश्चन देखने वाले हैं, टॉप मोस्ट पचास क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, आपके कितने से होते हैं लास्ट में बता के जाना है मुझे। अगला क्वेश्चन है, प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आने वाली कौन सी संख्या है? ऑप्शन है चार, पाँच, छः या सात। आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है, इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह कौन सी संख्या आएगी जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, प्रश्नवाचक ये यहाँ पर है, जल्दी से बताइए दूसरे का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए जल्दी से करें दोस्तों, हर एक क्वेश्चन को डिटेल से बताऊंगा, बारीकी से समझाऊंगा, आपको इंटरेस्ट लेके पढ़ना है दोस्तों, ठीक है ना मेरे प्यारे साथियों, इंटरेस्ट लेके ही पढ़ना पड़ेगा आपको। चलिए दूसरे का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दूसरे का राइट आंसर रहेगा आपके पाँच, बी, बी ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। कैसे आया देखो, ये उनतीस कैसे आया ये बता रहा हूँ। सात इंटू तीन करो दोस्तों, सात इंटू तीन इक्कीस प्लस आठ कितना हुआ, उनतीस हो गया। यानी इसको और इसको गुणा करो और बीच वाला जोड़ो। देखो चार इंटू तीन, चार तरी बारह और प्लस सात, बारह और सात उन्नीस हो गया। इसका मतलब पाँच को किससे गुणा करें, पाँच को पाँच से गुणा करके दोस्तों छः जोड़ो तो पाँचम पच्चीस, पच्चीस और छः कितने हो गए इकतीस। यानी कि इस क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आया, पाँच आया। दोस्तों क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा, पाँच आएगा। जिन लोगों ने भी पाँच कमेंट किया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे दोस्तों। सभी को गुड मॉर्निंग, एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, आपके लिए इतनी मेहनत की जा रही है लगातार। प्रश्न क्रमांक तीन से सात तक आपको इसमें से देख के आंसर देना है। क्वेश्चन ब्लड रिलेशन का है, आपको खुद को बनाना है। मैंने अच्छी प्रकार से पढ़ाया है, ठीक है, आपको खुद को बनाना है रिलेशन। एक समूह में छह व्यक्ति हैं, A B C D E और एफ। एफ की बहन सी है, ई के पति का भाई बी है, डी ए का पिता है और एफ का दादा है। डी ए का पिता है और एफ का दादा है। समूह में दो पिता है, तीन भाई और एक माँ है, ठीक है। समूह में दो पिता है, तीन भाई है और एक माँ है। अब आपसे अलग अलग क्वेश्चन पूछे हुए हैं, क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तीन चार पाँच तो दिखाई दे रहे हैं, छठा सातवां बाद में दिखा दूंगा। पहले आप तीसरे का राइट आंसर बताओ। पहले इसका चित्र बना लो जल्दी से कॉपी में, पेन और कॉपी लेके बैठो जब Reasoning का टेस्ट दे रहे हो। पचास क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, एक दो क्वेश्चन नहीं करवाने वाला हूं दोस्तों, कुल पचास प्रश्नों का हल करवाने वाला हूं मैं आपसे। जल्दी से बता दीजिए।
जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। चलिए देखिए यहाँ पर क्या कहा हुआ है, एक बार मैं कोशिश करता हूँ। यहाँ पर एफ सी की बहन है, एफ बहन है यानी एफ, एफ बहन है यानी एफ पर माइनस का चिन्ह, किसकी बहन है? सी की, तो सी यहाँ आ गया, ठीक है। ई के पति का भाई बी है, इसको छोड़ो एक बार। डी ए का पिता है और एफ का दादा है, डी ए का पिता है, एफ का दादा है, एफ का कोई ना कोई पुत्र है, ठीक है, और उसका दादा है कौन? एफ, ये एफ दादा है तो एफ सॉरी डी, डी पर प्लस का चिन्ह आ गया और ये इसका दादा बन गया है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, डी ए का पिता है, ए का पिता है तो ए यहाँ आ गया। समूह में दो पिता तीन भाई और एक माँ है। आगे क्या कह रहा है, एफ सी की बहन है, डी ई और एफ है। ई के पति का भाई बी है, ई के पति का भाई बी है, ठीक है ना। ई के पति का भाई बी, ई के पति का भाई बी है, ई के पति का भाई बी बनाना है दोस्तों। चलिए ये हो गया आपका बी सी की बहन है, ई के पति का भाई बी है, डी ए का पिता और एफ का दादा है, डी ए का पिता हो गया। चलिए समूह में दो पिता तीन भाई एक माँ है, ठीक है ना। ये जो ए है ये ई का पति है दोस्तों, ई का क्या है? पति है, तो प्लस का चिन्ह आ जाएगा इस पे। अब देखिए अब आपका राइट आंसर बन चुका है दोस्तों, अब आपका करेक्ट आंसर बन चुका है। ई का पति कौन है दोस्तों, ई का पति कौन है ये पूछा है तीसरे क्वेश्चन में। तीसरे क्वेश्चन में क्या पूछा है, ई का पति कौन है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। भाई कौन कौन है, ए बी और एफ, ठीक है। माँ है ई, ई माँ है और पिता है डी और ए, ये तो आपके बन गए। अब बताइए तीसरे का, ई का पति कौन है, तीसरा क्वेश्चन ये पूछा है दोस्तों, ई का पति कौन है। सभी लोग कमेंट करेंगे एक साथ। ई का पति कौन है दोस्तों, ए है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, sorry C option correct answer हो जाएगा दोस्तों, सी वाला ए है। ई का पति कौन है, ए है, यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखो समूह में कितने पुरुष सदस्य हैं, कितने पुरुष सदस्य हैं, चार। कौन कौन से, एक तो डी है, एक ए है, एक बी है और एफ है। डी ए बी और एफ, ये सारे आपके क्या हैं, पुरुष सदस्य है। चौथा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। आप ध्यान से बनाएगा इसको, पेज छोटा है मेरे यहाँ बन नहीं रहा है, ठीक है। तीसरे का राइट आंसर सी ऑप्शन रहेगा। चौथे का राइट आंसर आपके कितने हैं, चार पुरुष सदस्य हैं, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। पांचवें का राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ। एफ का ई से क्या संबंध है, एफ का ई से क्या संबंध है, पांचवा बताओ दोस्तों।
एफ ई का क्या लगता है? बहुत ही बढ़िया, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बेटा, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, छठा क्वेश्चन देखो, निम्न में से भाइयों का समूह कौन सा है? भाइयों का समूह बताओ दोस्तों, A B F, A B D, B F L या बी डी एफ। जल्दी से बताइए छठे क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर। पहला ऑप्शन रहेगा ए बी एफ। भाइयों का समूह क्या है? ए बी एफ है। जिन्होंने भी बताया बिल्कुल करेक्ट है, आप इसको ध्यान से बनाना। अब सातवां क्वेश्चन पूछा है, माँ कौन है? दोस्तों माँ का मैंने ऊपर बता दिया था आपको कि कौन है, ई है। माँ कौन है? ई है। यहाँ पर राइट आंसर डी रहेगा। ठीक है, तो ये रक्त समूह का क्वेश्चन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं मेरे प्यारे साथियों, अगले क्वेश्चन की तरफ। अब आ जाइए, यहाँ पर आपके आठवां क्वेश्चन आ चुका है। निम्न तीसरे वृत्त में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? ऑप्शन दे रखे हैं 105, 120, 64 या 56। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से कमेंट करना है दोस्तों, आठवें का राइट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे साथियों, आठवें का। जल्दी से बताइए दोस्तों आठवें का राइट आंसर। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, किस प्रकार से करना है अभी मैं बताऊंगा, पहले आप इसका प्रयास करें दोस्तों। चलिए आठवें का राइट आंसर दोस्तों छप्पन हो जाएगा। छप्पन जिन्होंने कमेंट किया बिल्कुल सही है। कैसे आया देखो, देखिए कैसे आया दोस्तों, चार इंटू पाँच करने पर बीस आ रहा है, चार इंटू पाँच करने पर क्या आ रहा है, बीस आ रहा है। ठीक है, अब देखिए और आपका चार प्लस पाँच करने पर नौ आ रहा है। एक बार गुणा करने पर नीचे वाला आना चाहिए, एक बार जोड़ने पर आना चाहिए। देखो सात छंग छः इंटू सात छंग बयालीस हो रहा है ना, और सात और छः कितने हो रहे हैं, तेरह भी हो रहा है गुणा करने पर। और अब देखो आठ इंटू सात करेंगे तो आठ इंटू सात कितना हो जाएंगे, आठ टू सात छप्पन, आठ सात पंद्रह हो रहा है, यानी सात इंटू आठ करने पर आपका छप्पन आना चाहिए। छप्पन यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, कौन सा, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट आंसर रहेगा।
ठीक है ना, समझ में आया? चलिए नेक्स्ट अगला नब्बे क्वेश्चन पे आ जाइए। चलिए नम्मा क्वेश्चन आ चुका आपके सामने, एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन आपका है, जैसे चिकनी मिट्टी मिट्टी के बर्तन से रिलेटेड है, वैसे ही सोना किससे रिलेटेड होगा? महिला, सुनार, गहने या धातु? जल्दी से बताइए। नब्बे का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने अवेलेबल है। चलिए नब्बे का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा गहना। गहना आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। जिस प्रकार चिकनी मिट्टी से मिट्टी के बर्तन बनते हैं, वैसे ही सोने से क्या बनते हैं दोस्तों? गहने बनते हैं। सी ऑप्शन जिन्होंने भी बताया दोस्तों मेरे प्यारे साथियों, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है नब्बे का। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों, आगे बढ़िए, लाइक और शेयर करते रहें। दसवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जैसे गाय दूध से रिलेटेड है, वैसे ही किससे क्या रिलेटेड है? ऑप्शन है टोटी पानी, फटाके ध्वनि, मधुमक्खी शहद और दीपक रोशनी। जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मधुमक्खी और शहद। कैसे आया ध्यान से देखना कि जिस प्रकार गाय दूध देती है उसी प्रकार मधुमक्खी शहद का उत्पादन करती है। मधुमक्खी किसका उत्पादन करती है दोस्तों? शहद का उत्पादन करती है। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने भी सी ऑप्शन बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे साथियों, बिल्कुल करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन वालों का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखें ग्यारहवां, जैसे पक्षी पंख वैसे ही मछली क्या? पानी, गलफड़ा, मीन पक्ष या पूंछ? जल्दी से बताइए ग्यारहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने अवेलेबल है। कुल पचास प्रश्नों का टेस्ट लेने वाला हूं दोस्तों। चलिए बहुत बड़ा, बहुत बढ़िया, राइट आंसर गलफड़ा हो जाएगा दोस्तों। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा ग्यारहवें का, जिन्होंने बी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है ना। चलिए देखो, जिस प्रकार पक्षी को उड़ने के लिए पंख उसकी सहायता करते हैं, उसी प्रकार मछली को तैरने में उसकी गलफड़े सहायता करते हैं। ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, बी। आगे बढ़िए दोस्तों, बारहवां क्वेश्चन है, जैसे चारपाई फर्नीचर वैसे ही किससे रिलेटेड है क्या? अध्यापक शिक्षा, चांदी धातु, जाली फ्रॉक, स्कूटर सवार। बारहवें का राइट आंसर सोच के बताइए दोस्तों, बारहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए मेरे प्यारे साथियों।
चलिए बहुत बढ़िया, बारहवें का राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, बी ऑप्शन चांदी धातु। कैसे? जिस प्रकार चार पाई, जिस प्रकार चार पाई एक फर्नी एक प्रकार का फर्नीचर है, वैसे ही चांदी जो है एक प्रकार की धातु है दोस्तों। जिस प्रकार चारपाई एक प्रकार का फर्नीचर है, उसी प्रकार चांदी एक प्रकार की क्या है दोस्तों, धातु है। बात समझ में आ गई ना? तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा बारहवें का। तेरहवां क्वेश्चन देखो दोस्तों, तेरहवां, जैसे हत्या प्रतिबद्ध वैसे ही चोट कारण, चोरी कबूल, गलती सहमत, लड़ाई हिम्मत। दोस्तों ये क्वेश्चन पेपर आया हुआ है, जो मैं अभी आपको Model Paper हल करवा रहा हूँ, ये आया हुआ है, कब आया है बताऊंगा बाद में, जल्दी से हल कीजिए। राइट आंसर तेरहवें का क्या हो जाएगा? तेरहवें का राइट आंसर कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों, तेरहवें का राइट आंसर। चलिए बहुत बढ़िया, तेरहवें का राइट आंसर हो जाएगा लड़ाई हिम्मत। ठीक है, जिस प्रकार से हत्या तभी हो सकती है जब व्यक्ति उसके लिए प्रतिबद्ध हो, वैसे ही लड़ाई तभी हो सकती है जब लड़ाई करने की हिम्मत हो, हिम्मत होने पर ही की जा सकती है लड़ाई। ठीक है, आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा तेरहवें में। जिन्होंने भी डी बताया मेरे प्यारे साथियों, बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया, डी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा दोस्तों, डी तेरहवें का। चलिए चौदहवें में आ जाइए, कुल पचास परसेंट करवाऊंगा आज, संडे का आज पूरा आपको फायदा देने वाला हूं दोस्तों। जैसे कैलेंडर तारीख से रिलेटेड है, वैसे ही किससे क्या रिलेटेड है। ऑप्शन है शहर, पिन कोड, परिवहन बस, कार, पहिया, शब्दकोश, शब्द। जल्दी से बताइए चौदहवें का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए दोस्तों, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर। बहुत बढ़िया, चौदहवें का राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, शब्द को शब्द। ध्यान से समझना, जैसे कैलेंडर में तारीखें होती है उसी प्रकार शब्दकोश में क्या रहते हैं दोस्तों, शब्द रहते हैं। शब्दकोश में मेरे प्यारे साथियों क्या रहते हैं, शब्द रहते हैं। ठीक है, चौदह तक क्लियर है? एक बार बता दीजिए चौदह तक समझ में आ गया क्या पूरा? आगे बढ़ता हूं दोस्तों, फिर आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों, मजा आने वाला है इस लाइव टेस्ट में आपको। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आ जाइए। जैसे पीतल एक मिश्र धातु है, वैसे ही किससे क्या रिलेटेड है ये बताना है। कार, सड़क, ट्रक लोड, पेंसिल, स्टेशनरी या पुलिस चोर। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। जैसे पीतल एक मिश्र धातु है, उसी प्रकार किससे क्या रिलेटेड है। पंद्रहवें का राइट आंसर बताइए।
बहुत ही बढ़िया। कमेंट करते रहिए दोस्तों, सभी साथियों को कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों, सभी को कमेंट करना है, ठीक है ना। यहाँ पर राइट आंसर रहेगा दोस्तों पेंसिल स्टेशनरी, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन। कैसे आया अब ध्यान से समझना। जिस प्रकार पीतल एक मिश्र धातु है वैसे ही पेंसिल एक प्रकार की स्टेशनरी है। पेंसिल एक प्रकार की क्या है, स्टेशनरी का समान है। पीतल जिस प्रकार एक मिश्र धातु है, पेंसिल स्टेशनरी का समान है। बात समझ में आ गई। सी ऑप्शन आपका पंद्रहवें का करेक्ट आंसर रहेगा। जिन साथियों ने सी ऑप्शन बताया बिल्कुल करेक्ट है। जो नए जुड़े एक बार शेयर करके आओ। पहली बार चैनल पर आए हो तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लो। पचास क्वेश्चनों का Reasoning का टेस्ट ले रहा हूँ, सोलहवां प्रश्न आपके सामने आ चुका है। चलिए सोलहवां क्या कह रहा है, जैसे आरा खाती से संबंधित है वैसे ही पेन किससे संबंधित है, स्याही, निब, लेखक या इनमें से कोई नहीं। बताइए दोस्तों, जिस प्रकार आरा खाती से संबंधित है वैसे ही किससे क्या पेन किससे संबंधित है। चलिए सोलहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड दोस्तों। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सोलहवें का, बताओ जल्दी से। बहुत बढ़िया, लेखक राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। काफी लोगों ने करेक्ट आंसर बता दिया दोस्तों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। जिस प्रकार आरा जो है, जिस प्रकार आरा का प्रयोग खाती कर अपने काम के लिए करता है, उसी प्रकार पेन का प्रयोग लेखक अपने काम के लिए करता है दोस्तों, ठीक है, लेखन कला के लिए। बात समझ में आ गई ना दोस्तों। यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा सोलहवें का। सत्रहवें में आइए, जैसे जूता चमड़ा वैसे ही राजमार्ग किससे संबंधित है, मार्ग, सड़क, डामर या पगडंडी। सत्रह नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सत्रहवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, डामर करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, ठीक है। जिस प्रकार जूता जो है वह चमड़े से बनता है, उसी प्रकार राजमार्ग जो है डामर से बनता है दोस्तों। किससे बनता है, डामर से बनता है मेरे प्यारे साथियों, डामर से, ठीक है। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी ऑप्शन हो जाएगा, सी, ठीक है। चलिए अगला देखें, अगला, जैसे क्षय रोग फेफड़े से रिलेटेड है वैसे ही मोतियाबिंद किससे संबंधित है, कान, आंख, त्वचा, शोर। अठारहवें का राइट आंसर बताओ। जिस प्रकार क्षय रोग फेफड़े से रिलेटेड है वैसे ही मोतियाबिंद किससे रिलेटेड है, कान, आंख, त्वचा या शोर। जल्दी से बताइए प्यारे साथियों, राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, कुल पचास क्वेश्चनों का टेस्ट लेने वाला हूं दोस्तों। अठारहवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, बताइए राइट आंसर क्या होगा।
चलिए वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। यहाँ पर आंख आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B right answer हो जाएगा। जिस प्रकार क्षय रोग जो है, जिस प्रकार जो है क्षय रोग जो है फेफड़े से रिलेटेड है, वैसे ही मोतियाबिंद आंख का रोग है दोस्तों। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन क्या है, जैसे गोली बंदूक से रिलेटेड है वैसे ही धुआं किससे रिलेटेड है? कारखाना, चिमनी, धूल या आग। अब बताइए दोस्तों उन्नीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिस प्रकार गोली बंदूक से संबंधित है वैसे ही धुआं किससे संबंधित है दोस्तों? राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे साथियों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए बहुत बढ़िया, धुआं जो है दोस्तों चिमनी से संबंधित है। किससे निकलता है? चिमनी से। गोली जो है बंदूक से निकलती है तो धुआं किससे निकलता है? चिमनी से निकलता है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ दोस्तों, ठीक है ना। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों, करेक्ट आंसर रहेगा बी ऑप्शन। बात समझ में आ गई ना, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगला देखिए दोस्तों, बीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से इसको हल कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर बीस आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, बीसवां। यदि प्लस का मतलब गुणा, माइनस का मतलब भाग, भाग का मतलब प्लस और गुणा का मतलब माइनस हो तो आपको एक समीकरण दिया है, इसका मान क्या होगा बताना है। जल्दी से करिए दोस्तों, जल्दी से करिए, जल्दी से करिए दोस्तों। वेरी गुड, उन्नीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों, उन्नीसवें का। चलिए उन्नीसवें का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, बीस आएगा दोस्तों। बीस कैसे आएगा आप ध्यान से समझना कि सोलह डिवाइडेड बाई क्या है सिक्सटी फोर है, और अब भाग का मतलब क्या है प्लस है, तो मैं इन सब का चिन्ह बदल रहा हूँ। देखो सोलह आएगा, सोलह प्लस चौसठ हो जाएगा, माइनस का मतलब क्या है भाग है, तो यहाँ आ जाएगा भाग का चिन्ह चार, ठीक है। फिर गुणा का मतलब क्या है कि गुणा का मतलब माइनस है, तो यहाँ माइनस आ जाएगा चार, ठीक है। फिर प्लस का मतलब गुणा है, तो यहाँ आ जाएगा तीन। यहाँ डिवाइड करेंगे तो सोलह चौक चौसठ सोलह आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा चार तरी बारह, ठीक है, ये आ जाएगा आपका बारह, बारह आ गया, और यहाँ पर आ जाएगा सोलह, सोलह बत्तीस, बत्तीस में से बारह जाएंगे तो बीस बचेगा दोस्तों। बीस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, बीस।
ठीक है ना, बीस आपका करेक्ट आंसर रहेगा। बीसवें क्वेश्चन में बीस राइट आंसर रहेगा दोस्तों। जिन्होंने भी बीस बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है मेरे प्यारे साथियों, बहुत अच्छी तैयारी है आपकी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, इक्कीसवां क्वेश्चन। एक निश्चित कूट में यदि शब्द C O R P U S corpus को E M T N W Q से संकेत दिया जाए तो Todder T O double D E R का कूट क्या होगा? दोस्तों पर्याप्त समय आपका दे रहा हूं, आपको पर्याप्त समय मिल रहा है। इक्कीसवें को हल कर लीजिए दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? इक्कीसवें को हल कीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा इक्कीसवें का? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर बताना है दोस्तों आपको। चलिए इक्कीसवें का राइट आंसर दोस्तों क्या आएगा? ऑप्शन नंबर आपका कौन सा आ जाएगा? दो आ जाएगा, V M F B G P, दूसरा ऑप्शन आएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। ठीक है, इक्कीसवें का दूसरा ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। इक्कीसवें का दूसरा पता करना है दोस्तों। ठीक है, दूसरा कैसे आया दोस्तों देखो, अब मैं कह रहा हूं corpus C O R P U S, इसको क्या लिख रहा है? इसको लिख रहा है E M T N W Q. दोस्तों देखो सी से ई यहाँ पर तीन और यहाँ पर पाँच है तो प्लस दो हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर पं-, पंद्रह पे आता है ओ, तेरह पे आता है एम तो माइनस दो हो रहा है। फिर आर टी यानी अट्ठारह दो बीस प्लस दो हो रहा है। फिर पी से एन सोलह चौदह माइनस दो हो रहा है, यानी प्लस दो माइनस दो प्लस दो माइनस दो का पैटर्न चल रहा है मेरे प्यारे साथियों। ठीक है ना, ये आपका इस प्रकार से प्लस दो माइनस दो चल रहा है मेरे प्यारे साथियों, प्लस दो माइनस दो। ठीक है ना, तो आप देखिए प्लस दो माइनस दो आएंगे तो T O double D E R Todder, यहाँ पर बीस पंद्रह चार चार पाँच और अट्ठारह, बीस में प्लस दो करेंगे तो बाईस हो जाएगा, पंद्रह में से दो घटाएंगे तो चौदह हो जाएगा, पंद्रह में से दो घटाएंगे तो तेरह हो जाएगा, चार में से दो जोड़ेंगे तो छः हो जाएगा। ठीक है ना, चार में कितने जोड़ेंगे दोस्तों? T O double D E R, यही तो है, T O double D E R, बिल्कुल सही है। ठीक है ना, पाँच में से तीन जाएंगे तो दो आ जाएंगे। ठीक है, आपका राइट आंसर डी ऑप्शन आएगा दोस्तों। कौन सा आएगा? डी ऑप्शन आएगा, दूसरा नहीं आएगा, चौथा ऑप्शन आएगा V M F B G P. ठीक है, V M F B G P D option आएगा दोस्तों।
डी ऑप्शन करेक्ट आंसर आएगा मेरे प्यारे साथियों, इक्कीसवें का डी, इक्कीसवें का डी आएगा। सॉरी दोस्तों, डी आएगा। जिन्होंने भी डी कमेंट किया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वो यहाँ पर डी है ना, ये ये वाला डी दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पर चार और दो छः होगा तो एफ बनेगा, जी नहीं बनेगा, ठीक है ना। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा इक्कीसवें का। बाईसवें में आ जाइए अब जल्दी से। क्वेश्चन नंबर बाईस आपके सामने आ चुका है, विषम का चयन करें। दार्जिलिंग, शिमला, दिल्ली, नैनीताल। ये थोड़े कम दिखाई दे रहे हैं तो मैं बोल रहा हूँ दार्जिलिंग, शिमला, दिल्ली और नैनीताल। जल्दी से बताइए बाईसवें का क्या हो जाएगा। चलिए जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। विषम अलग कौन सा है, अलग कौन सा है, इन तीन से अलग है एक। चलिए दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन दिल्ली। दोस्तों दिल्ली अलग है, कैसे है? दार्जिलिंग, शिमला और नैनीताल जो है वह पर्वतीय पर्यटन स्थल है दोस्तों, पर्वतों पर स्थित पर्यटन स्थल है। हम कह सकते हैं कि हिल स्टेशन है। क्या है? हिल स्टेशन है, जबकि दिल्ली ऐसा प्रदेश नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन भाई बहनों ने सी ऑप्शन बताया है बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। तेईसवां क्वेश्चन आपके सामने है, विषम का चयन करें, यानी अलग कौन सा है, अलग कौन सा है दोस्तों, अलग कौन सा है? मोती, पुखराज, हीरा या रूबी। जल्दी से बताइए तेईसवें का राइट आंसर। जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। विषम का चयन करें, इस प्रकार का सवाल है। विषम का चयन करना है, मोती, पुखराज, हीरा या रूबी। जल्दी से बताइए दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? मोती। मोती यहाँ पर अलग रहेगा, कैसे रहेगा बता रहा हूं दोस्तों, बता रहा हूं। हीरा, पुखराज और रूबी। हीरा, पुखराज और रूबी मूल्यवान खनिज है दोस्तों, जबकि मोती जो है वह जीव से प्राप्त होता है। मोती और मूंगा दोनों जीव से उत्पादित होते हैं मेरे प्यारे साथियों, दोनों जीव से उत्पादित होते हैं। बात समझ में आ गई क्या आपके? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पर राइट आंसर मोती हो जाएगा। जिन्होंने भी तेईसवें का पहला ऑप्शन बताया है, बहुत खूब, बहुत खूब दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, आगे चौबीसवां क्वेश्चन आ चुका है। जैसे हॉकी खेल से संबंधित है वैसे ही किससे क्या संबंधित है? ऑप्शन है शास, राज, शासन, संविधान सभा, किताब, सड़क, लैटिन भाषा। जल्दी से बताइए।
चौबीसवें का राइट आंसर बताना है मेरे प्यारे साथियों, चौबीसवें का राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर बताना है। चलिए बहुत खूब, राइट आंसर रहेगा दोस्तों लैटिन भाषा, ठीक है। किस प्रकार जैसे हॉकी एक खेल है वैसे ही लैटिन एक प्रकार की क्या है दोस्तों, भाषा है। जिस प्रकार हॉकी एक खेल है वैसे ही लैटिन एक प्रकार की क्या है दोस्तों, भाषा है। बात समझ में आ गई ना? चलिए अब आपके सामने एक निर्देश आया हुआ है, प्रश्न संख्या 25 से 29 तक, इसी को पढ़ के आंसर देना है। जानकारी आपके सामने है। एक लोहार के पास लोहे की पांच वस्तुएं हैं, A B C D E E, प्रत्येक का वजन अलग अलग है। ए का वजन बी से दुगुना है, बी का वजन सी से साढ़े चार गुना है, सी का वजन डी से आधा है, डी का वजन ई से आधा है, ई का वजन ए से कम है लेकिन सी से ज़्यादा है। अब आप पता कर लीजिए कि सबसे ज़्यादा वजनदार कौन है, कम से सबसे कम कौन है, इनका क्रम सेट कर लीजिए दोस्तों, इनका क्रम बना लीजिए। मैं आपसे चार क्वेश्चन पूछूंगा, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, यानी पांच क्वेश्चन पूछने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों एक बार आप इनका क्रम बना लीजिए जल्दी से दोस्तों, हल्की बारी के आधार पर क्रम बनाइए दोस्तों, इनको क्रम के अनुसार सेट कर लीजिए, आपके सभी क्वेश्चन सही हो जाएंगे मेरे प्यारे साथियों। पांच वस्तुएं हैं लोहे की, मैं इनका डायरेक्ट आपको क्रम बताऊंगा, सबसे भारी कौन है और सबसे हल्की कौन है। आप सबसे पहले इसका राइट आंसर बताना है, केवल क्रम सेट कर लीजिए। अब मैं आपके सामने क्वेश्चन ला रहा हूं दोस्तों, अब आपके सामने क्वेश्चन आ गए हैं दोस्तों, क्वेश्चन आपके सामने आने लगे हैं, ठीक है, बना लिया होगा आप सभी ने। चलिए अब दोस्तों मैं बताता हूं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। पहले देखें क्रम देखें, सबसे भारी रहेगी ए, सबसे भारी रहेगी ए, उसके बाद आएगी दोस्तों बी, उसके बाद आएगी ई, उसके बाद आएगी डी और सबसे हल्की रहेगी सी। ये क्रम जिन्होंने बनाया है बिल्कुल सही क्रम है। अब आप क्वेश्चनों को पढ़ के आंसर देना दोस्तों, अब आप मेरे साथ में क्वेश्चनों को पढ़ के आंसर देना है सभी को, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है पच्चीसवां, ई वजन में कौन सी दो वस्तुओं से हल्की है? ई जो है किस किस से हल्की है बताओ, किस किस से हल्की है? ई यहाँ पर है, इससे भारी ए और बी है कि नहीं है? जल्दी से कमेंट करो। पच्चीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ई किन दो वस्तुओं से हल्की है? चलिए बहुत बढ़िया, पांचवें का पहला राइट आंसर हो जाएगा ए और बी से जो ई है वह हल्की है, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, लगभग सभी का सही था। छब्बीसवां देखो, ई वजन में कौन सी दो वस्तुओं से भारी है? अब ये बताओ, ऑप्शन ए, बी, सी या डी, कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा? ऑप्शन लिख के भेजो दोस्तों मेरे पास। ई वजन में कौन सी दो वस्तुओं से भारी है ये बताना है आपको।
चलिए बहुत बढ़िया। ई जो है डी और सी से भारी है, डी और सी में दूसरा ऑप्शन है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, सभी ने सही बताया दोस्तों, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, बी ऑप्शन हो गया। चलिए सत्ताईसवां देखो, निम्न में से कौन सी वस्तु वजन में सबसे भारी है? इनमें से सबसे भारी कौन सी है? जिसका वजन ज्यादा रहेगा भाई वही सबसे भारी रहेगी कि नहीं रहेगी? बिल्कुल रहेगी। तो सबसे भारी कौन सी है बता दीजिए। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। सबसे भारी कौन सी है दोस्तों? ए है, ए सबसे भारी है, देख लें आप ऊपर देखो, ए सबसे भारी है, ठीक है। और सबसे हल्की कौन सी है? ठीक है, वस्तुओं का क्रम पूछा है दोस्तों, आपसे पूछा है अवरोही क्रम। मैं वापस बना रहा हूं ऊपर ए बी ई, फिर आएगा डी और क्या बनाया था सी, यही क्रम बनाया था ना। आरोही क्रम, आरोही क्रम यानी बढ़ता हुआ क्रम क्या आएगा दोस्तों? आरोही क्रम पूछा है दोस्तों, आरोही बढ़ता हुआ क्रम, पहले सबसे छोटा, हल्की सबसे पहले हल्की बतानी है दोस्तों। सॉरी अवरोही क्रम पूछा है दोस्तों, अवरोही सबसे भारी, पहले सबसे भारी बतानी है दोस्तों। सॉरी अवरोही क्रम पूछा है यहाँ पे, आरोही नहीं है दोस्तों, अवरोही सबसे भारी को पहले दर्शाना है, यानी जो मैंने बनाया है ऊपर वैसा ही बताना है आपको। तो A B E D C कौन सा हो जाएगा? पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आरोही नहीं अवरोही पूछा है तो पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन साथियों ने पहला ऑप्शन बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उनतीसवां देखो, निम्न में से कौन सी वस्तु वजन में सबसे हल्की है? जिसका वजन कम वह सबसे हल्की है। बता दीजिए राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस का बताओ जल्दी से। उनतीसवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया। उनतीसवें का राइट आंसर कमेंट करो मेरे प्यारे दोस्तों, उनतीसवें का। चलिए गुड, उनतीसवें में क्या हो जाएगा? सी, ठीक है, सी सबसे हल्की है, सी धातु सबसे हल्की है। तो ये क्वेश्चन आपके कंप्लीट हुए उनतीस तक। अब आ जाइए तीसवें क्वेश्चन में। तीसवें क्वेश्चन, तीसवां क्वेश्चन कैलेंडर से संबंधित है दोस्तों, कैलेंडर से। आज सोमवार है तो इकतीसवें दिन कौन सा, इकसठवें दिन कौन सा वार होगा? ऑप्शन देखो, बुधवार, शनिवार, मंगलवार या गुरुवार। दोस्तों क्वेश्चन क्या है कि आज सोमवार है, मान लीजिए आज सोमवार है तो आज से इकसठवें दिन कौन सा वार होगा? बहुत इजी है ये तो, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। सभी साथियों को मैं टाइम दे रहा हूं, आराम से करें।
तीसवां क्वेश्चन नहीं आया बीच में ना, उनतीसवें के बाद में तीसरा अभी ले लेंगे, आप पहले इकतीसवां बता दो राइट आंसर क्या हो जाएगा। इकतीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा ये बताओ आप पहले। तीसवां अभी मैं डाल रहा हूं दोस्तों, तीसवां अभी आ जाएगा आपके सामने। चलिए आप इसका राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। सभी को कमेंट करना है एक साथ, सभी को एक साथ कमेंट करना है दोस्तों। चलिए बहुत बढ़िया, शनिवार आएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर आएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। कौन सा रहेगा? बी। कैसे आया? इकसठ, इकसठ में सात का भाग दीजिए तो सातों आठे छप्पन, पीछे बच गए पाँच, शेष पल पाँच बच गया। तो आज सोमवार है तो सोमवार में पाँच जोड़ लीजिए, आपका क्या आ जाएगा दोस्तों? शनिवार आ जाएगा। क्या आ जाएगा? शनिवार आ जाएगा। बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। जिन्होंने भी बी बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों, करेक्ट आंसर रहेगा। बात समझ में आ गई ना? चलिए अब मैं आपको तीसवां क्वेश्चन लिखाता हूं। तीसवां क्वेश्चन लिखना कि निम्न शब्दों को अर्थपूर्ण क्रम में जचाइए। अर्थपूर्ण क्रम में इनको लिखना है। पहला है आपका फसल, ठीक है, दूसरा है आपका जड़, तीसरा है आपका तना, चौथा है आपका बीज, पांचवा है आपका फूल। ठीक है, मैं ऑप्शन नहीं दूंगा, बीच में कोई क्वेश्चन नहीं छूटे इसलिए मैं बता रहा हूं। तीसवें को अर्थपूर्ण क्रम में जचाइए कि सबसे पहले क्या आएगा, छोटे से बड़े की ओर जाना है दोस्तों। सबसे पहले बीज से शुरू कर दीजिए, आप लिख के भेज दीजिए कमेंट में कि बीज, उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा, ऐसे लिख के भेजो दोस्तों। सभी साथियों को कमेंट करना है जल्दी से। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। व्याख्या करनी है दोस्तों सही क्रम की। गुड, राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखो सबसे पहले आएगा बीज, उसके बाद आएगी जड़, उसके बाद आएगा दोस्तों तना, उसके बाद आएगा फूल, और बाद में क्या हो जाएगी फसल। ठीक है, तो बीज, जड़, तना, फूल और फसल, ये इनका क्रम रहेगा। तीसवां बीच में छूट गया था इसलिए बता दिया मैंने वापस। इकतीसवां हम कर चुके हैं, बत्तीसवें में आ जाइए दोस्तों। ये क्वेश्चन जो है बीएसटीसी में आया हुआ पेपर है, bstc 2018 का पेपर हल करवा रहा हूं मैं आपको। आपके कितने सही क्वेश्चन होते हैं ईमानदारी से आपको लास्ट में बताना है मुझे। ठीक है, एक परीक्षा में कुल छात्रों के अठहत्तर परसेंट पास हुए हैं। यदि कुल फेल छात्रों की संख्या एक सौ छिहत्तर थी और चौंतीस परसेंट छात्रों को प्रथम श्रेणी मिली हो तो कितने प्रथम, कितने छात्रों को प्रथम श्रेणी मिली? एक बार सभी को ईमानदारी से इसको हल करना है, फिर मैं बताऊंगा।
बत्तीसवें का देखो, देखिए जल्दी से। एक परीक्षा में कुल छात्रों के अठहत्तर परसेंट पास हुए हैं। यदि कुल फेल छात्रों की संख्या एक सौ छिहत्तर थी और चौंतीस परसेंट छात्रों को प्रथम श्रेणी मिली है तो कितने छात्रों को प्रथम श्रेणी मिली? दो सौ बहत्तर, एक सौ बारह, दो सौ दस या दो सौ चौपन। बत्तीसवें का बताओ जल्दी से। चलिए बहुत ही बढ़िया, बत्तीसवें का राइट आंसर दो सौ बहत्तर होगा दोस्तों। कौन सा होगा? दो सौ बहत्तर। ठीक है, दो सौ बहत्तर होगा। देखो पास छात्रों का परसेंट अठहत्तर है, अठहत्तर परसेंट पास हो गए तो फेल कितने हुए? फेल हो गए आपके बाईस परसेंट। सौ में से अठहत्तर गए तो बाईस परसेंट क्या है दोस्तों? फेल है। अब फेल छात्रों की संख्या एक सौ छिहत्तर है, यानी कुल छात्र निकालेंगे, फेल से कुल छात्र निकालेंगे, फेल एक सौ छिहत्तर है, अपने अनुसार बाईस है इंटू सौ करेंगे तो कुल छात्र आपके आ जाएंगे आठ सौ। कुल कितना आ जाएंगे? आठ सौ। आठ सौ में से चौंतीस परसेंट को फर्स्ट डिवीजन मिला है, यानी कितने को मिला है वो कैसे निकालेंगे? वो आ जाएगा आठ सौ इंटू चौंतीस बट्टा सौ कर देंगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा दो सौ बहत्तर। क्या आ जाएगा? दो सौ बहत्तर। टू सेवेंटी टू यहाँ पर राइट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों, दो सौ बहत्तर। अब आ चुका है तैंतीसवां, विषम का चयन करें। इनमें से आपको विषम का चयन करना है दोस्तों। चौंतीसवें प्रश्न में विषम का चयन करें, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तैंतीसवां राइट आंसर क्या हो जाएगा बताओ। विषम का चयन करना है यानी अलग कौन सा है दोस्तों ये बताना है, जल्दी से बताइए दोस्तों। चलिए, शब्दकोश, पत्रिका, अखबार या पुस्तकालय, विषम कौन सा है ये बताना है। चलिए यहाँ पर राइट आंसर रहेगा दोस्तों पुस्तकालय। ठीक है, शब्दकोश, अखबार, पत्रिका, पत्रिकाएं सब कहाँ रहती है? पुस्तकालय में ही तो रहती है, इसलिए पुस्तकालय आपका अलग रहेगा दोस्तों। पुस्तकालय यहाँ पर राइट आंसर रहेगा, ठीक है ना, पुस्तकालय आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला जिन्होंने पुस्तकालय कमेंट किया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब देखिए, निम्न शब्दों को तार्किक एवं अर्थपूर्ण क्रम में जमाएं। निम्न शब्दों को तार्किक एवं अर्थपूर्ण क्रम में जमाना है दोस्तों, इनको तार्किक एवं अर्थपूर्ण क्रम में जमाना है। चौंतीसवां क्वेश्चन देखो, देश, फर्नीचर, जंगल, लकड़ी, पेड़। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा चौंतीसवें का। आपको मैं स्टार्ट कहाँ से करना है बता देता हूँ, देश से शुरू करना है, देश से। इतना हिंट दे दिया दोस्तों आपको, देश से स्टार्ट करना है दोस्तों, देश से, ठीक है।
चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चौंतीसवें का? देखना, सबसे पहले देश आएगा, एक नंबर पे देश रहेगा, दूसरे नंबर पर आपका जंगल रहेगा, ठीक है, तीसरे नंबर पे आपका पेड़ रहेगा, चौथे नंबर पे आपकी लकड़ी रहेगी, पांचवें नंबर पर फर्नीचर आएगा। ठीक है, एक, एक के बाद में पाँच, एक के बाद में तीन, फिर पाँच, फिर चार और फिर दो। इसका मतलब पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है दोस्तों। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर है। पहले देश आएगा, फिर जंगल आएगा, फिर पेड़ आएगा, फिर लकड़ी और फिर फर्नीचर। इस प्रकार से ये बनेगा आपका अर्थपूर्ण क्रम। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए दोस्तों। पैंतीसवां क्वेश्चन, दिए गए चित्र में आयतों की कुल संख्या कितनी है? आपको रेक्टेंगल गिनना है सर, रेक्टेंगल। आयत कितने हैं मेरे प्यारे साथियों, आयत कितने हैं वो गिनने हैं आपको। दिए गए चित्र में कितने आयत है? आयत मैंने अच्छी प्रकार से आपको ट्रिकें बताई है, उस ट्रिक से आप बिना पेन उठाए आप राइट आंसर निकाल सकते हैं। चलिए ऑप्शन है छः, चार, आठ या नौ। जल्दी से कमेंट कीजिए, छः, चार, आठ या नौ। चलिए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नौ। नौ राइट आंसर रहेगा दोस्तों। कैसे आया ये समझना मेरे प्यारे साथियों, नौ कैसे आया। आयत में क्या करना है, एक दो, एक और दो कितने हो गए, तीन हो गए, एक दो, एक और दो कितने हो गए, तीन हो गए, तीन इंटू तीन कर लीजिए, तीन इंटू तीन कर लीजिए, कितना आएगा, नौ आएगा। आपका डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। इसमें कितने आयत हैं कि सर इसमें नौ आयत हैं। ठीक है, पैंतीसवें में जिन्होंने डी ऑप्शन बताया है दोस्तों सभी का धन्यवाद। आगे बढ़िए मेरे प्यारे साथियों, अगला सवाल, अक्षरों का वह समूह जो दूसरों से अलग है। छत्तीसवां क्वेश्चन देखो, C E H L K M P T N P S V O Q T X. अब आप जल्दी से हल कीजिए छत्तीसवें का राइट आंसर। छत्तीसवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपके सामने अवेलेबल है मेरे प्यारे साथियों। छत्तीसवां क्वेश्चन, कुल पचास क्वेश्चन देखने वाले हैं।
चलिए छत्तीसवें का राइट आंसर रहेगा N P S V option number तीन सी। कैसे? सी ई एच एल, इनमें जो क्रम है दोस्तों प्लस टू हो रहा है, प्लस थ्री हो रहा है, प्लस फोर हो रहा है, आप लिख के देख लेना आ जाएगा। Plus two plus three plus four, इसमें भी plus two plus three plus four हो रहा है आगे बढ़ते हुए, लेकिन इसमें plus two plus two plus two plus three plus three हो रहा है। देखो पी से एस तीन प्लस किया है, एस से वी बाईस यानी तीन प्लस किया है, चार नहीं किया है, इसलिए ये अलग है। आपका राइट आंसर छत्तीसवें में तीसरा ऑप्शन होगा। क्लियर। चलिए तीसरा जिन्होंने बताया करेक्ट आंसर है। तार्किक रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति किससे होगी ये बताइए। तार्किक रूप से रिक्त स्थान की पूर्ति किससे होगी? जिस प्रकार से A E H N B G K R से रिलेटेड है वैसे ही डी एफ जी एन किससे रिलेटेड होगा, क्वेश्चन ये है दरअसल। जल्दी से इसको हल कर लीजिए मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से हल कर लीजिए। ठीक है, जल्दी से हल करिए इसको। चलिए बहुत ही बढ़िया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ई एच जे आर. ठीक है, ई एच जे आर पहला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। कैसे? ए से बी प्लस एक हुआ है, ई से जी प्लस दो हुआ है, एच से के प्लस तीन हुआ है और एन से आर प्लस चार हुआ है, यानी प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार। डी से प्लस एक करेंगे तो ई, एफ से प्लस दो करेंगे तो एच, जे जी से प्लस तीन करेंगे तो जे और एन से प्लस चार करेंगे तो आर आ जाएगा। चौदह और चार अठारह। ठीक है, E H J R option number एक आपका राइट आंसर है। बात समझ में आ गई क्या दोस्तों? ठीक है, चलिए अगला देखो अड़तीसवां, किसी वस्तु पर अकेली छूट कितनी होगी यदि उस पर श्रृंखला में छूट बीस परसेंट, दस परसेंट और पच्चीस परसेंट, यानी इनके समतुल्य बटा ज्ञात करना है दोस्तों। सीधा सीधा ये क्वेश्चन है। ठीक है, बीस परसेंट, दस परसेंट और पच्चीस परसेंट छूट है तो अकेली छूट कितनी होगी। चलिए एक बार आप हल कर लीजिए, कोई बात नहीं है, गणित से रिलेटेड है, लेकिन इस प्रकार के आ सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार के सवाल आ सकते हैं मेरे प्यारे साथियों। चलिए आप इसको एक बार हल कर लीजिए दोस्तों, इसका राइट आंसर आएगा छियालीस परसेंट। आपको पता हो तो सौ माइनस करना है, सौ माइनस बीस परसेंट यानी अस्सी बट्टा सौ, दस परसेंट यानी नब्बे बट्टा सौ और पच्चीस परसेंट यानी पिचहत्तर बट्टा सौ। आप जिस जैसे इसको हल करेंगे आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, फोर्टी सिक्स परसेंट। क्या आ जाएगा दोस्तों, फोर्टी सिक्स परसेंट आपका राइट आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई ना? चलिए ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल उनचालीसवां, दिए गए कथनों से उपयुक्त निष्कर्ष का चयन कीजिए। ठीक है ना। अब देखिए आपको कथन निष्कर्ष का सवाल है, मैंने अभी नहीं पढ़ाया, हालांकि फिर भी आपको करना है। दिए गए कथनों से उपयुक्त निष्कर्ष का चयन कीजिए। कथन है सभी गायें बकरियां हैं, सभी बकरियां स्वान हैं। पहला निष्कर्ष है सभी गाय स्वान है और सभी स्वान गाय है। उनचालीसवें का राइट आंसर बताओ। चार ऑप्शन नीचे आपको दिए, केवल एक अनुसरण करता है, दो अनुसरण करता है, दोनों करते हैं या दोनों ही नहीं करते हैं। जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया। ठीक है दोस्तों क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। सभी गाय स्वान हैं, ठीक है, सभी गाय तो स्वान होगी दोस्तों, लेकिन सभी स्वान गाय नहीं होंगे। ठीक है, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है दोस्तों। पहला ऑप्शन आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। जिन्होंने भी ए बताया है सही रहेगा। सभी गाय बकरियां, देखो ये गाय है काऊ, ये सभी बकरियां यानी गोट है, और सभी बकरियां स्वान है, तो सभी बकरियां क्या हो गई, स्वान हो गई, यानी ये हो गई डॉग। अब देखिए क्या कह रहा है, सभी गाय स्वान है, बिल्कुल सभी गाय तो स्वान है, लेकिन सभी स्वान गाय है क्या, जरूरी नहीं है दोस्तों, इसलिए केवल निष्कर्ष फर्स्ट अनुसरण करता है, आपका राइट आंसर आएगा। अगला देखिए, विषम का चयन कीजिए, आपको अलग छांटना है। महाविद्यालय प्रधानाध्यापक, बैंक प्रबंधक, डाकघर डाकिया, नौसेना सेना अध्यक्ष। जल्दी से बताइए चालीसवें का। चलिए बहुत ही बढ़िया, पचास क्वेश्चन देखेंगे मेरे प्यारे साथियों, पचास क्वेश्चन देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों डाकिया, डाकघर डाकिया। ठीक है, यहाँ पर देखो महाविद्यालय का संस्था प्रधान कौन होता है, प्रधानाध्यापक होता है, बैंक का बैंक प्रबंधक होता है, नौसेना का सेना अध्यक्ष होता है, लेकिन डाकिया का डाकपाल होता है दोस्तों। कौन आता है, डाकपाल होता है, डाकिया नहीं होता है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चालीस का सी ऑप्शन। बात समझ में आ गई, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है एक बार बताओ, टेस्ट देने में मजा आना चाहिए दोस्तों। चालीसवां हो चुका है, इकतालीसवें में आ जाइए अब। एक बार लाइक और शेयर कर दो सभी लोग, लाइव की संख्या लगातार बढ़नी बढ़ती रहनी चाहिए मेरे प्यारे दोस्त साथियों। इकतालीसवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, इकतालीसवां।
चलिए इकतालीसवें में राइट आंसर क्या आएगा बताइए जल्दी से। एक आपको अनुक्रम दे रखा है, श्रृंखला दे रखी है, इस क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा ये ढूंढना है, जल्दी से बताइए। चलिए इसका राइट आंसर रहेगा मेरे प्यारे साथियों 232। कैसे आया देखना, सात से आठ कैसे बने, सात इंटू एक प्लस एक आठ हो गया, आठ से अट्ठारह आठ इंटू दो प्लस दो अट्ठारह हो गया, अट्ठारह से सत्तावन अट्ठारह इंटू तीन प्लस तीन सत्तावन हो गया, सत्तावन से आगे चल के करेंगे तो सत्तावन इंटू चार प्लस चार करेंगे और ये हो जाएगा दो सौ बत्तीस। दो सौ बत्तीस को पाँच से गुणा करके पाँच जोड़ लो, ग्यारह सौ पैंसठ ही आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो सौ बत्तीस राइट आंसर आएगा। कैसे, सत्तावन इंटू चार प्लस चार कर दो, दो सौ बत्तीस आएगा। इस प्रकार का पैटर्न चल रहा है मेरे प्यारे साथियों। इकतालीसवें का पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर है दो सौ बत्तीस। बात समझ में आई सभी के? चलिए बयालीसवें में आ जाइए दोस्तों, बयालीसवें में बयालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बताओ। एक श्रृंखला दे रखी है, अनुपस्थित संख्या, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क चिन्ह है, क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा ये बताना है बयालीसवें में। आप टाइम ले सकते हैं भले, लेकिन करना सही है दोस्तों। टाइम भले ही लो दोस्तों, लेकिन करना सही है मेरे प्यारे साथियों, सभी का सही होना चाहिए। चलिए बयालीस का राइट आंसर जल्दी से बताइए। वेरी गुड, बयालीस का राइट आंसर इक्यासी होगा दोस्तों, सी ऑप्शन आपका होगा। कैसे होगा आप ध्यान से समझना। छः ग्यारह इक्कीस छत्तीस छप्पन और क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, छः से ग्यारह यानी प्लस कितना हुआ है पाँच, ग्यारह से इक्कीस प्लस दस, इक्कीस से छत्तीस प्लस पंद्रह, पंद्रह छत्तीस से छप्पन प्लस बीस और अब करेंगे प्लस पच्चीस, तो छप्पन और पच्चीस कितना हो जाएंगे, इक्यासी हो जाएंगे। बात समझ में आई? बात समझ में आ गई क्या? चलिए ठीक है ना, प्लस पाँच प्लस दस प्लस पंद्रह प्लस बीस प्लस पच्चीस करेंगे तो इक्यासी आ जाएगा। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा बयालीसवें में। जिन्होंने भी सी ऑप्शन बताया दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार लाइक शेयर कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं तैंतालीसवें क्वेश्चन में। फिर से आपको एक अनुक्रम दिया है, आपको इस क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा जल्दी से बताना है। बहुत शानदार तैयारी करवा दूंगा, विश्वास रखिए दोस्तों, विश्वास रखिए। जब आपको इतना syllabus करवाया, इतने सारे टेस्ट ले रहा हूँ, तो तैयारी आपकी शानदार होने वाली है। तैंतालीसवें में आ जाइए जल्दी से। क्या लिखा हुआ है, आठ बारह बीस बत्तीस, फिर क्वेश्चन मार्क, फिर अड़सठ। जल्दी से एक बार आप हल करके बताइए तैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट से हल कर लीजिए दोस्तों इसको।
वेरी गुड, तैंतालीसवें में राइट आंसर हो जाएगा अड़तालीस, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, सी ऑप्शन। कैसे आया ध्यान से समझना, आठ प्लस चार बारह, बारह प्लस आठ बीस, बीस प्लस बारह बत्तीस, बत्तीस प्लस सोलह करेंगे कि नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। चार बढ़ रहा है, आठ बारह सोलह बढ़ेगा, फिर बीस बढ़ेगा, ठीक है। तो बत्तीस और सोलह करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा। बत्तीस प्लस सोलह कितना हो जाएगा दोस्तों? अड़तालीस हो जाएगा। आपका राइट आंसर आ जाएगा कौन सा? चार चार का गैप चल रहा है, देखो चार प्लस चार प्लस आठ प्लस बारह प्लस सोलह करेंगे तो बत्तीस और सोलह अड़तालीस हो जाएगा। राइट आंसर सी ऑप्शन आएगा। तैंतालीसवें का हल है ये, तैंतालीसवें का, ठीक है। जिन्होंने भी सी ऑप्शन बताया बिल्कुल करेक्ट है। चौवालीसवें में आ जाओ। इस अनुक्रम में त्रुटिपूर्ण संख्या कौन सी है, गलत कौन सी है? ऑप्शन नीचे है देखो, साठ, सत्तर, चौरासी या एक सौ अठारह। साठ, सत्तर, चौरासी या एक सौ अठारह, जल्दी से बताइए। गलत नंबर ढूंढना है दोस्तों, गलत नंबर कौन सा है इनमें से। चलिए जल्दी से स्टार्ट हो जाइए चौवालीसवें को हल करना, फटाफट से हल कर दीजिए दोस्तों, जल्दी से हल कर लीजिए मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से हल कर लीजिए। चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर सोच लिया होगा आपने, चौवालीसवें का राइट आंसर आएगा चौरासी दोस्तों, त्रुटिपूर्ण संख्या है चौरासी, यानी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। कैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है छप्पन, अट्ठावन, बासठ, सत्तर, चौरासी, एक सौ अट्ठारह और एक सौ बयासी। अब ध्यान से समझना इसको, छप्पन से बासठ यहाँ आइए प्लस छः हो रहा है, ठीक है, और बासठ से चौरासी यहाँ पर देखो चौबीस बढ़ना चाहिए दोस्तों, कितना बढ़ना चाहिए चौबीस, क्यों अभी बताऊंगा। यहाँ पर आपका कितना बढ़ रहा है, छियानवे बढ़ रहा है। देखो छः छः चौकी चौबीस, चौबीस चौबीस चौक छियानवे, ठीक है, बात समझ में आ गई। यहाँ देखो अट्ठावन से सत्तर यानी बारह बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है बारह, और सत्तर से एक सौ अट्ठारह यानी बारह चौक अड़तालीस, चार गुना बढ़ रहा है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर आपका चौरासी नया आके कितना होना चाहिए, बासठ और चौबीस छियासी होना चाहिए, एट्टी सिक्स होना चाहिए दोस्तों। जो चौरासी है उसके जगह क्या होना चाहिए, एट्टी सिक्स होना चाहिए दोस्तों। आप इसको वापस ध्यान से बनाना, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो छः छः चौकी चौबीस, चौबीस चौक छियानवे ऐसे चल रहा है, बारह बारह चौक अड़तालीस ऐसे चल रहा है, ठीक है। चलिए चौरासी यहाँ पर दोस्तों गलत आया हुआ है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला आ जाइए दोस्तों, अगला क्वेश्चन। अनुक्रम दिया हुआ है, त्रुटिपूर्ण संख्या ढूंढनी है, वैसा ही सवाल है जैसा अभी हमने किया है। जल्दी से बता दीजिए पैंतालीसवें का राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का राइट आंसर। गलत संख्या कौन सी है दोस्तों? बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। पैंतालीसवें का राइट आंसर बताओ। पचास क्वेश्चनों का मॉडल टेस्ट पेपर लेके आया हूं आपके लिए केवल। त्रुटिपूर्ण संख्या कौन सी हो जाएगी दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए। वेरी गुड, करेक्ट आंसर रहेगा बहत्तर। बहत्तर त्रुटिपूर्ण संख्या दोस्तों, कैसे अभी बताऊंगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, चार आठ चौबीस चार सौ, फिर है बहत्तर बहत्तर, ये बहत्तर लिख दिया मैंने, ठीक है। अभी चार सौ अस्सी, फिर अट्ठाईस सौ अस्सी, ऐसे चलता रहेगा आगे। देखो चार दूनी आठ, आठ तरी चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस तिया बहत्तर, ठीक है। यहाँ पर चौबीस तिया नहीं आना चाहिए दोस्तों, चौबीस चौक आना चाहिए, क्योंकि दो तीन अब चार से गुणा होना चाहिए, तीन से ही करवा रहा है, ठीक है। चार से गुणा होना चाहिए तो बहत्तर की जगह छियानवे आएगा। छियानवे इंटू पाँच करोगे तो आपका आ जाएगा चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी को छः से गुणा करते आ जाएगा अट्ठाईस सौ अस्सी, ठीक है। फिर आगे सात से गुणा करोगे तो बीस हजार एक सौ साठ आ जाएगा। मतलब बहत्तर बहत्तर की जगह क्या आना चाहिए, छियानवे आना चाहिए था। कौन सी संख्या त्रुटिपूर्ण है? बहत्तर त्रुटिपूर्ण है, हमने बता दिया है अच्छी तरीके से, आपको क्लियर भी हो चुका होगा। अगला क्वेश्चन देखो छियालीसवां, निम्नलिखित में से सबसे छोटी संख्या कौन सी है? पाँच बट पिचपन बटा सौ, चौदह बटा सत्ताईस, बाईस बटा तीस या तीस बटा पचास। जल्दी से बताइए सबसे छोटी संख्या कौन सी है। चलिए आप इसको हल करके देख लेना, जल्दी से बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा छियालीस का। एक्सप्लेनेशन मैं नहीं देने वाला हूँ छियालीस का, डायरेक्ट आंसर बताऊंगा दोस्तों। भाग लगा लगा के आप पॉइंटों में देख लेना बाद में। जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए छियालीस का आंसर होगा दोस्तों बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है। चौदह बटा सत्ताईस सबसे छोटी संख्या है, ठीक है। आगे बढ़िए दोस्तों, एक निश्चित भाषा में यदि गुडनेस को H P C O D R लिखा जाए तो उसी कूट भाषा में ग्रेटनेस को क्या लिखा जाएगा, क्या कूट होगा? सैंतालीसवें का देखिए दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा। सैंतालीसवें का राइट आंसर बताओ जल्दी से करिए दोस्तों इसको हल, फटाफट से ऊपर नीचे लिख के नंबरिंग करके देख लीजिए क्या हो रहा है।
वेरी गुड। सैंतालीसवें का राइट आंसर बताना है मेरे प्यारे साथियों, सैंतालीसवें का। चलिए बहुत बढ़िया, सैंतालीसवें का option number first correct answer हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पर क्या हो रहा है बता दूं, प्लस एक माइनस एक, प्लस एक माइनस एक, ये पैटर्न चल रहा है, आपने बना लिया होगा, आप लोगों ने बना लिया होगा। प्लस एक माइनस एक, प्लस एक माइनस एक का पैटर्न चल रहा है, उसके आधार पर आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, सैंतालीस तक हो चुके हैं दोस्तों, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है जल्दी से बता दीजिए। अड़तालीसवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है। यदि मद्रास को इक्यावन गुणे अस्सी सोलह से कूट किया जाता है, टेनेंट को तैंतालीस इक्कीस चौबीस से कूट किया जाता है, तो रमस R M A T S N को किससे कूट किया जाएगा? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, अड़तालीसवें का राइट आंसर बताना है, R M A T N S का कोड क्या होगा? बहुत ही बढ़िया, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन बता रहे हैं, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। पंचानवे चौदह बासठ बी ऑप्शन कैसा है देखो, सबसे पहले आर आया हुआ है, आर इसमें आया हुआ है, नो कोड है, नो आ गया। ठीक है, अब क्या आया हुआ है, एम आया हुआ है, एम का कोड पाँच है तो पाँच ये एक ही है, ऐसा ऑप्शन बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया। बाकी आपको मिलाने की आवश्यकता नहीं है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो गया अड़तालीसवें का। ठीक है, गुण पचासवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ललित के बारे में मंजू ने बताया कि उसके भाई का पिता मेरे दादा का एकमात्र बेटा है। ललित के भाई का पिता इसके दादा का एकमात्र बेटा है, तो मंजू का ललित से क्या संबंध है? मंजू ललित की क्या लगती है दोस्तों, ये बताना है। चलिए जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन का। फोर्टी नाइन का राइट आंसर दोस्तों, बहुत बढ़िया। चलिए क्या लगेगी दोस्तों, बेन लगेगी, बेन। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, डी। गुण पचासवें का डी होगा, कैसे होगा ध्यान से समझना। मान लीजिए ये मंजू है और ये ललित है, मंजू और ललित हो गए। अब देखना क्या कह रहा है, उसके भाई का पिता, किसके, ललित के भाई का पिता, ये भाई का पिता, ठीक है, इसके दादा का इकलौता पुत्र है, ठीक है, इसके दादा का इकलौता पुत्र है इसके भाई का पिता, इसका मतलब ललित भाई हुआ और मंजू क्या हुई, इसकी बहन हुई। ठीक है, ये आपका डायग्राम बनेगा इस प्रकार से। इसके भाई का पिता जो है मंजू का ही तो पिता लगेगा, समझ गए, ठीक है।
और मंजू के पिता का पुत्र इसका खुद का भाई लगा, यानी मंजू इसकी बहन हो गई। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया डी। ठीक है, आज की क्लास का दोस्तों अंतिम प्रश्न पचासवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है। अनुपस्थित संख्या कौन सी, यानी इस क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा, जल्दी से बताइए। प्यारे साथियों क्या लिखा हुआ है, चार छः नौ चौदह इक्कीस और तीस। जल्दी से बताइए क्वेश्चन मार्क चिन्ह की जगह क्या आएगा। चार छः नौ चौदह इक्कीस क्वेश्चन मार्क चिन्ह। देखिए चार प्लस छः दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस क्या आएगा, चलिए जल्दी से बताइए। दो तीन पाँच सात, देखो दो जुड़ रहा है, ठीक है ना। कौन सी संख्या है, अभाज्य संख्या है, ये भी अभाज्य, ये भी अभाज्य, ये भी अभाज्य है। अगली अभाज्य संख्या क्या होगी, ग्यारह होगी दोस्तों, ग्यारह। ठीक है, इक्कीस प्लस ग्यारह, ऑप्शन है क्या कहीं, देखो तीन दो और तीन, बत्तीस का ऑप्शन नहीं है दोस्तों। ठीक है, नौ जोड़ दीजिए, नौ, इक्कीस में नौ जोड़ दीजिए दोस्तों, नौ तीस, ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, वैसे यहाँ ते जो है आपका इक्कीस प्लस ग्यारह बत्तीस होना चाहिए, कितना होना चाहिए, बत्तीस, यहाँ बत्तीस आएगा दोस्तों, बत्तीस। ऑप्शन डी चेंज कर लेना, आप बत्तीस कर लेना। इसका राइट आंसर वैसे बत्तीस होगा क्योंकि अभाज्य संख्याएं जोड़ी हुई दोस्तों, विषम नहीं जोड़ी, अभाज्य संख्याएं जोड़ी हुई। ठीक है, बत्तीस आपका करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे साथियों। तो ये थे दोस्तों आज के पचास परसेंट, और ये जो आपका टेस्ट था वह दो हज़ार अठारह का BSTC का पेपर था। BSTC में सॉरी दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह का जो BSTC का पेपर है दोस्तों वो देख लेना। जो मैंने आज आपको हल करवाया है वो दो हज़ार सत्रह BSTC का पेपर है। इसका मतलब इस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं। बात समझ में आ गई। टेस्ट कैसा लगा जल्दी से बताइए, और आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए वो भी कमेंट करके बता दीजिए मेरे प्यारे साथियों। टेस्ट में बने रहने के लिए सभी का धन्यवाद। जल्दी से बताइए कितने क्वेश्चन राइट आंसर हुए। चलिए बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट तीन बजे वाले टेस्ट में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद। तीन बजे आपका हिंदी और जीके का टेस्ट होने वाला है, रात को नौ बजे जो है शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट रहेगा। धन्यवाद।